Hello everyone, welcome to IQ education. आज मैं आप लोगों के लिए एक हज़ार महत्वपूर्ण प्रश्न की सीरीज पार्ट फाइव लेके आया हूँ, जिसमें General science के क्वेश्चंस होंगे, जैसे SSC, PCS, RRB, NTPC, Bihar SSC, group D, JE, DRDO, defence, state PSC, लगभग सभी एग्जामों में जिसमें भी General science के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सारे क्वेश्चंस मैं लेके आया हूं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे और हर क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके साथ मैं शेयर करते हुए चलूँगा। तो वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा और इसे अपनी नॉलेज में इंप्रूव कीजिएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन के साथ सीधा शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, आधुनिक आवर्त सारणी में धातुओं को किस ओर रखा गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? धातुओं को किस ओर रखा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बाईं ओर रखा जाता है। ठीक है ना, आधुनिक सारणी में धातुओं को बाईं ओर रखा गया है। जैसे देखिए इस इमेज में, इमेज में जो मेटल होते हैं, ठीक है ना, वो बाईं ओर रखा गया है। जो ई वाले मेटल जो है इस रंग की जो है वो इधर मेटल है जहाँ तक दिख रही होगी। जो ये ब्राउन कलर की दिख रही है ये सभी मेटलॉइड है, यानी अर्धधातु है, और ये सब नॉन मेटल है, ठीक है ना, अधातु। सारी जो इस कलर के दिख रही है सारी अधातु है, ध्यान रखिएगा। आधुनिक आवर्त सारणी या जिसको बोलते हैं पीरियोडिक टेबल, ठीक है ना, मोस्ले की पीरियोडिक टेबल में धातुओं को ऐसे क्रम में रखा गया है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। जैसे इस इमेज में आपको अच्छे से दिख रहा होगा और भी क्लियरली, ठीक है ना, एक हाइड्रोजन को सिर्फ छोड़ के, ठीक है, बाकी सभी धातुओं में आते हैं, ठीक है ना, हाइड्रोजन नॉन मेटल में आता है, ये ध्यान रखिएगा एक। और बाकी जो मेटलॉइड है यहाँ पे बेरियम, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है, ये सभी जो दिख रही होगी सब मेटलॉइड है। और यहाँ से जो आर्गन, हीलियम, नियॉन और क्रिप्टॉन, जीनॉन, रेडॉन, इस सभी जो है और नॉन मेटल है, यानी अधातु है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब मैं कुछ पीरियोडिक टेबल के और कुछ आपको बारे में बता देना चाहता हूँ ताकि आपके एग्जाम में जो पूछी जाती है बार बार। जैसे एटॉमिक जो साइज होती है वो ऊपर से नीचे आने पे बढ़ती है और नीचे से ऊपर जाने पे घटती है। बाएं से दाएं के तरफ, ठीक है ना, लेफ्ट से राइट की तरफ जाने पे इसकी जो साइज होती है वह घटती है और राइट से लेफ्ट की तरफ आने पे बढ़ती है, जैसे आपको यहाँ पे इमेज में दिखाई दे रही होगी। एक बार वीडियो को पॉज कीजिएगा आप लोग और पॉज करके इस इमेज को अच्छे से एनालिसिस कीजिएगा, आप सभी को पता चल जाएगी, ठीक है ना। और इसमें एक क्या पूछी जाती है, तो इसमें आयोनाइजेशन पूछी जाती है, आयोनाइजेशन एनर्जी। तो क्या होती है वो नीचे से यानी डाउन से अप यानी नीचे से ऊपर जाने पे बढ़ती है आयोनोजी आयोनाइजेशन एनर्जी, और लेफ्ट से राइट जाने पे भी बढ़ती है आयोनाइजेशन एनर्जी। लेकिन यहाँ पे अगर एटॉमिक साइज पूछ ले तो लेफ्ट से राइट जाने पे घटती है और अप से डाउन जाने पे बढ़ती है, ध्यान रखिएगा।
यानी मैं आपको बता देता हूँ, जैसे इस ओर से आती है और इस टाइप से आएगी, अगर इस तरह से आती है तो बढ़ती जाती है, ठीक है ना। मैं आपको अच्छे से इमेज में दिखाना चाहूँगा जिससे आपको सही से पता चल जाए। जैसे इस इमेज को देखिए आप, इस इमेज में आपको अच्छे से पता चल जाएगी होगी ये एटॉमिक साइज कैसे, इधर से जो राइट से लेफ्ट की तरफ आती है इंक्रीज होती है और फिर अप से डाउन की तरफ जाती है तो इंक्रीज होती है। और इसी का सेम अगर उल्टा में देखेंगे तो अगर अप से डाउन से अगर अप की तरफ जाएगी तो इसका एटॉमिक साइज घटेगा और लेफ्ट से राइट की तरफ जाएगी तो एटॉमिक साइज घटेगा। लेकिन जो इसका आयोजेन आयोजिनेशन एनर्जी है, ठीक है, वो इसके डायरेक्ट विपरीत होता है, ध्यान रखिएगा। वह अप से डाउन जाने पे घटती है और डाउन से अप जाने पे बढ़ती है, और लेफ्ट से राइट जाने पे वह बढ़ती है और राइट से लेफ्ट आने पे घटती है, ठीक है। आपके एग्जाम में इसके बारे में पूछी जाती है, ध्यान रखिएगा ताकि आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो प्रोपेन का रासायनिक सूत्र होता है option number C, C three H eight. Propane का रासायनिक सूत्र होता है। यहाँ पे मैं आपको एल्किन की सारी सूत्र में दिखाना चाहता हूँ जो आपकी एग्जाम में कभी-कभी पूछ ली जाती है। जैसे मैथेन की, ठीक है ना, सी एच फोर होती है, ईथेन के सी टू एच सिक्स होती है, प्रोपेन के C three H one H eight होती है और ब्यूटेन की सी फोर एच टेन होती है। और इसमें क्या होता है, प्रोपेन और ब्यूटेन दोनों गैस मिलके एलपीजी बनाते हैं, ध्यान रखिएगा। वैसे ही पेंटेन है, हेक्सटेन है, हेप्टेन है, ऑक्टेन है, निनॉन है और डेकॉन है, ठीक है ना। डिसन का क्या होता है, तो C ten H twenty two, ध्यान रखिएगा, ये एल्किन की सूत्र होती है। तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, सभी एक बार याद कर लीजिएगा आप लोग, अच्छे से हो गए, ठीक है ना। जैसे जैसे बढ़ते जाएगा हाइड्रोजन बढ़ती जाएगी, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, मैं दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए फोर से शुरू होती है, तब फिर six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two. इस ध्यान रखिएगा C two, C three, C four, C five, C six, C seven, C eight, nine, ten तक ध्यान रखिएगा। तो एक बार एक सीक्वेंस में आप याद रख लीजिएगा, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane और डिसेन। ओके, इस टाइप से याद कर लीजिएगा, आपको अच्छे से याद हो जाएगी, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ी सी और बताना चाहता हूँ, जैसे मैंने अभी बताया एलपीजी, एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन होती है, ठीक है ना। लेकिन क्या होता है जब ब्यूटेन अधिक मात्रा में होती है, ठीक है ना, और प्रोपेन कम मात्रा में होती है, ध्यान रखिएगा। प्रोपेन 20% होती है और ब्यूटेन 80% होती है। दोनों को मिक्सचर को मिलके एलपीजी गैस बनती है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस।
ठीक है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। आप ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में आता है जी एलपीजी के मुख्य घटक क्या होते हैं, तो मुख्य घटक इसके होते हैं प्रोपेन और ब्यूटेन। और सबसे अधिक जो होती है अस्सी परसेंट ब्यूटेन होता है और बीस परसेंट प्रोपेन होता है। और इसमें मिथाइल मार्केप्टाइल मिलाई जाती है गंध के लिए, मिथाइल मार्केप्टाइल, ध्यान रखिएगा, जिससे गंध आए। ओके, वैसे एलपीजी में कोई भी गैस नहीं, गंध नहीं होती है जिससे हमें स्मेल आ सके, इसलिए उसमें मिथाइल मरकेप्टाइल मिलाती है ताकि कोई भी लीकेज हो तो पता चले। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूक्ष्म सेल में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है? तो सूक्ष्म सेल में ऊर्जा ऑप्शन नंबर ए रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित रहती है। सूक्ष्म सेल हो या कोई भी बैटरी हो, बैटरी हो उसमें जो रहती है वो रासायनिक ऊर्जा के रूप में ऊर्जा संग्रहित रहती है। सूक्ष्म सेल की मैं कुछ स्ट्रक्चर आपको दिखाना चाहता हूँ। जैसे क्या होती है जी, यहाँ पे मेटल का कैप लगा होता है सबसे पहले, और ये जो ब्लैक कलर से दिख रहा है एक कार्बन रॉड होती है जिसको पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बोलते हैं, ठीक है ना, जो प्लस होता है। और इसके जो बीच में जिंक केस रखा होता है जो जिस्ता का लगा होता है, ये माइनस होता है ना, नेगेटिव इलेक्ट्रोड होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और बीच में जो इसके लगी होती है ये मैग्नीज लगी होती है और एक्सपेंशन स्पेस बीच में होती है, ठीक है ना, उस कैप के बीच में। I hope आपको अच्छे से समझ में आई होगी इसके बारे में, ठीक है ना। सूक्ष्म सेल, ठीक है, जिसको बोलते हैं, इसमें रासायनिक ऊर्जा संग्रहित रहती है। चलो फिर आगे देखते हैं हम लोग, तारों में प्लाज्मा बनाने का मुख्य कारण क्या है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उच्च ताप। उच्च ताप के कारण तारों में प्लाज्मा बन जाती है। इस बात को ध्यान रखिएगा। जैसे न्यूक्लियर फ्यूजन होता है ना, फ्यूजन होता है, जैसे नाभिकीय संलयन होता है ना, नाभिकीय विखंडन, तारों में भी नाभिकीय संलयन होता है, नाभिकीय विखंडन नहीं होता है। नाभिकीय संलयन होने के कारण उसमें ऊर्जा अत्यधिक बढ़ती बढ़ती जब जिसमें बहुत अधिक ऊर्जा बढ़ जाती है तो उस प्लाज्मा बन जाता है। जैसे ही आपको ये जो इमेज दिख रही होगी इस टाइप का, जो धुंधला टाइप का, ये होती है प्लाज्मा तारों में। अगर अभी भी कोई डाउट हो तो आप किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। फिर आगे फिर देखते हैं हम लोग, खुले वातावरण में जल्दी जलती हुई मोमबत्ती की लौ नीली क्यों दिखाई देती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, O2 के कारण, इन ऑक्सीजन के कारण नीली दिखाई देती है। जलती हुई मोमबत्ती को अगर उसका जो फ्लेम होता है अगर खुली हवा में रखते हैं तो उसका जलती हुई नीली दिखाई देती है। जैसे इस प्रकार का जो इमेज आपको दिख रहा होगा यहाँ पे नीली, ठीक है ना, इस टाइप से दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के कारण, ऑक्सीजन यहाँ से नीचे की तरफ से आती है, ठीक है ना, नीचे की तरफ से ऑक्सीजन इसमें अटैच होती है, इसलिए इस बीच वाले जगह को नीली दिखाई देती है। ऊपर तो हीट निकल जाती है और साइड में कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलते रहते हैं इस सिस्टम से, ठीक है।
जो इसको दिख रहा होगा, ठीक है ना, जो हल्का काला काला टाइप का दिख रहा होगा, कार्बन डाइऑक्साइड होती है और इसमें सीओ भी होते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड भी होती है, ठीक है ना। तो इससे फ्लेम से निकलती रहती है और ऑक्सीजन जलता रहता है, ठीक है ना, इसलिए नीचे की तरफ से इसको ब्लू दिखाई देती है इसकी फ्लेम, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गई होगी। चलो फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। हम लोगों के शरीर में भोजन का पाचन किस रूप में होता है, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है भोजन, ठीक है ना, पाचन नहीं, संग्रहित रहता है ग्लाइकोजन के रूप में। हम लोगों के शरीर में जो भोजन होते हैं वो ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होती है, ठीक है ना। मैं आप लोगों की पूरी पाचन के स्ट्रक्चर में आप लोगों की एक बार बता देता हूँ ताकि आप लोगों के इस टाइप से कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है ना। जो इमेज में आपको दिख रही होगी, फर्स्ट नंबर तो पाचन शुरू होता है मुँह से ही, आप सभी को पता होगा जो पाचन जो स्टार्ट होता है वो मुँह से होता है। इसमें फर्स्ट नंबर जो लार में टाइलिन नामक एंजाइम होते हैं वो मिल के मंड को माल्टोज बनाता है, ठीक है ना। लीवर के पास आता है, लीवर पित्त स्रावित करता है जिसको बाइल डक्ट बोलते हैं, और लीवर भी यूरिया का निर्माण करता है। उसके बाद क्या होता है, जो जठर रस जठर ग्रंथि से स्रावित होती है, ठीक है, जिसमें एच सी एल, पेप्सिन और रेनिन सभी बनते हैं और प्रोटीन को पेप्टोन्स में कन्वर्ट कर देता है कौन, पेप्सिन, ध्यान रखिएगा। और अग्नाशय रस से ट्रिप्सिन एंजाइम निकलता है और पेंटोन्स को एमिनो अम्ल में कन्वर्ट कर देता है। I hope इसको आपको समझ में आ गई होगी, या मैं आपको और दिखाता हूँ इमेज जिससे आपको अच्छे से क्लियरिफिकेशन में कराता हूँ, तब जाके आपको समझ में आएगी। सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है ना। जब हम लोग भोजन खाते हैं तो उसमें हम लोग हम लोगों के मुंह से लार निकलता है और लार निकलता है तो वो टैनिन नामक एंजाइम होती है, उसमें 98.5% पानी होता है और 1.5% एंजाइम होता है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम में आते हैं जब लार में कितने प्रतिशत पानी और टायलिन एंजाइम कितना प्रतिशत होता है, ठीक है ना। तो 98.5% पानी और 1.5% एंजाइम होती है, ठीक है। आगे देखते हैं, ठीक है। उसके बाद जब हमारे शरीर में जब लार के नीचे से जब आती है तो सीधे लीवर के पास पहुंचते हैं और लीवर जो होता है हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है और इसका वजन लगभग डेढ़ के जी होता है, यानी one five one point five K G होता है लीवर का वजन। यह हमारे शरीर के उदर गुहा के दाहिने डायफ्राम के नीचे होता है, जो डायफ्राम हम लोगों का था उसके नीचे होता है यकृत, जिसको लीवर बोलते हैं, ठीक है। यह क्या करता है तो यह विशिष्ट द्रव स्रावित करता है जिसे पित्तरस बोलते हैं, जो मैंने बताया बाइल डक्ट जिसको हम लोग कहते हैं। यह हमारे शरीर में पित्त का निर्माण ज़्यादा होने से क्या होता है, तो पित्त का निर्माण जब ज़्यादा हो जाती है, हमारे शरीर में ज़्यादा अवेलेबल हो जाती है, तो उससे हम लोगों को पीलिया नामक रोग होता है, ध्यान रखिएगा, जिसको हम लोग जॉन्डिस बोलते हैं।
पित्त ज़्यादा स्रावित होने से जॉन्डिस होती है, ठीक है। चलो और मैं बताता हूँ आप लोगों को। उसके बाद क्या करता है तो यूरिया का निर्माण करता है लीवर। उसके बाद पित्तरस का निर्माण करता है। उसके बाद हमारे शरीर को के रक्तचाप को, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है, ठीक है। यह हमारे यकृत या लीवर का काम होता है। I hope आपको अच्छे से समझ में आएगा कि यकृत क्या करता है और लार क्या होता है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आगे जब हम लोग बढ़ते हैं, जैसे आपको इमेज जो दिख रहा होगा मैं दिखा देता हूँ। ये वाला जो पोर्शन है ये लीवर है। यहाँ पे जो ये छोटा सा जो है ये गॉल ब्लैडर है, जिसको हम लोग बाइल डक्ट, जिसको पित्ताशय बोलते हैं, ठीक है ना, वो है। और यहाँ पे स्प्लीन होती है और ये वाला स्टोमक है जिसको आमाशय होती है, ठीक है ना। और ये वाला जो क्लोन होते हैं, ये छोटी जो स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं और इसको लार्ज इंटेस्टाइन बोलते हैं, जो ये वाले जो बड़ी वाली जो है ये लार्ज इंटेस्टाइन होती है, ठीक है ना, इंटेस्टाइन। और ये होते हैं ब्लैडर, ये वाली तो ब्लैडर है और ये वाली लार्ज जो बड़ी आंत होती है इंटेस्टाइन, बिग इंटेस्टाइन, और इसको स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। आप सभी को इमेज में दिख रही होगी ना, अच्छे से समझ में आ रही है। चलो फिर आगे इसके बारे में देखते हैं। और क्या होता है जब आमाशय जो होती है वो उसके पास जब पहुंचती है तो वो एक उसमें जो गैस्ट्रिक ग्रंथियाँ होती है, ठीक है ना, और इसको अम्ल का उत्पादन करती है। आमाशय में गैस्ट्रिक ग्रंथियाँ होती है जो अम्ल का उत्पादन करती है, ध्यान रखिएगा। और यह जठर रस में पेप्सिन तथा रेनिन एंजाइम होते हैं। इस जो जठर रस होता है ना, इसमें पेप्सिन और रेनिन एंजाइम होता है और ये भोजन को लगभग चार घंटों तक रखता है अपने अंदर आमाशय, ठीक है ना। और पेप्सिन प्रोटीन परासिकेट के रूप में बदल देता है, पेप्सिन प्रोटीन को पैरासिकेट के रूप में बदल देता है, ध्यान रखिएगा। एग्जाम में क्वेश्चंस आती है। और प्रोटीन का पाचन भी आमाशय में होता है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना अवश्य चाहिए। प्रोटीन का पाचन आमाशय में होता है। चलिए आगे दिखाते हैं। आमाशय के बाद जब हम लोग आगे बढ़ते हैं, भोजन जब आमाशय में चार घंटे के बाद आगे बढ़ती है, आपको तो मैंने इमेज ही दिखाई ही दिया जो आमाशय का स्टोमक, ये वाले चीज़ जिसको आमाशय बोलते हैं स्टोमक, ठीक है। आइए फिर आगे देखते हैं। उसके बाद अग्नाशय में पहुंचती हैं और अग्नाशय में रस आकर भोजन में मिलता है, जो अग्नाशय में पहुंची और अग्नाशय रस आके भोजन में मिलता है। यह तीन तरह के एंजाइम रिलीज करते हैं अग्नाशय, फर्स्ट ट्रिप्सिन, सेकंड एमाइलेज और थर्ड लाइपेज, ठीक है। ट्रिप्सिन क्या करता है, प्रोटीन तथा पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड तथा एमिलो अम्ल में परिवर्तित करता है ट्रिप्सिन। एमाइलेज क्या करता है, मंड जिसको स्टार्च बोलते हैं, वह घुलनशील शर्करा यानी शुगर के रूप में परिवर्तित करता है एमाइलेज, ठीक है। उसके बाद लाइपेज क्या करता है, तो इमल्सीफाइड वसाओं को ग्लिसरीन तथा फैसिड एसिड में परिवर्तित करता है, ठीक है ना। जो लाइपेज होता है वो वसा को फैटी एसिड में परिवर्तित करता है, ठीक है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि अग्नाशय का कौन सा कार्य होता है, ठीक है, जिसको पेनक्रियाज बोलते हैं इंग्लिश में अग्नाशय को, ठीक है। उसके बाद पकाशय में जाता है और पकाशय में भोजन छोटी आंत, पकाशय से होते हुए छोटी आंत में भोजन जब पहुंचती है और छोटी आंत की लंबाई लगभग 22 फीट मानी जाती है, ठीक है ना। और छोटी आंत की दीवारों में में भी ग्रंथियां पाई जाती है छोटी छोटी, ठीक है ना, जो भोजन को विभिन्न प्रकार के एंजाइमों को स्रवण करती है ना, वो भी बहुत से प्रकार के एंजाइम को उसमें भोजन में मिलाती है और इन रसों और इन रसों से भोजन के बड़े अणु छोटे अणु को विखंडित होकर अवशोषण योग्य बन जाते हैं, ठीक है ना। यानी इसका मतलब क्या है, जो भी आंत होती है, आंत से बहुत ही छोटे छोटे ग्रंथियाँ होती हैं और वो भी भोजन में मिल देते हैं और मिलने के बाद क्या करते हैं, जो उसको बहुत जो बड़े बड़े होते हैं उसको बहुत छोटा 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 बना के और विखंडित कर देते हैं और अवशोषण के लिए वो बना देते हैं और सारी चीज़ें जो होती है वो छोटी आंत से ही सभी ब्लड में पहुंचती है, ठीक है ना, अवशोषित होकर वहीं से ब्लड में चली जाती है। उसके बाद क्या होती है, उसके बाद थोड़ी सी बच जाती है जो चीज़, उसके बाद तब बड़ी आंत में आ जाती है और बड़ी आंत में आने के बाद वहाँ पे जल का अवशोषण होता है। सिर्फ बड़ी आंत का काम होता है जल का अवशोषण करना, इसके अलावा कोई और कार्य नहीं होता है पाचन में। और उसके बाद क्या करते हैं, जो अवशोषण करने के बाद जो भी अवशिष्ट पदार्थ होते हैं जो अब पच नहीं सका है या जो अब पचाने योग्य नहीं है, उसको मल के रूप में बाहर निकाल देती है बड़ी आंत, ठीक है। इसका मतलब बड़ी आंत की कोई विशिष्ट भूमिका नहीं होती, इसका सिर्फ कार्य होता है, ठीक है ना, जो खाद्य पदार्थ होते हैं उससे जल का अवशोषण करना, जो हम लोग खा के पेट में होता है ना, खा के रखते हैं जो जल के साथ, उसको जल का अवशोषण करना सिर्फ बड़ी आंत का काम होता है। I hope आपको पाचन अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। अभी भी कोई दिक्कत हो तो मैं एक डायग्राम अच्छे से बना के आप लोगों को स्केच करके मैं आपको देने की कोशिश करूँगा, आप लोग कमेंट कीजिएगा अगर दिक्कत कोई आई हो तो, ठीक है। चलो फिर आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। सी ओ टू में कार्बन का कितना प्रतिशत होता है? तो इसका सही आंसर होगा सी ओ टू में कार्बन का प्रतिशत ऑप्शन नंबर ए 27.3 प्रतिशत होता है, यानी 27.3 प्रतिशत होता है कार्बन में। बाकी जो होते हैं वो सभी ऑक्सीजन होते हैं, आप सभी को पता होगा ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल्स और कार्बन के एक मॉलिक्यूल्स मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं, ठीक है। अब कार्बन के बारे में जानते हैं। कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है, ठीक है, और इसका एटॉमिक वेट होता है twelve point zero one one, यानी बारह पॉइंट जीरो वन वन होता है एटॉमिक वेट, ठीक है। और इसका सिंबल तो सी होता है, आप सभी को पता होगा। और क्रिस्टलीय स्ट्रक्चर होती है इसकी कार्बन की। चलो फिर आगे देखते हैं, ओडोमीटर का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? तो ओडोमीटर का प्रयोग ऑप्शन नंबर बी, गाड़ियों की दूरी मापने के लिए किया जाता है। ओडोमीटर का प्रयोग आपको इमेज में ही दिख रहा होगा, ये है ओडोमीटर जो कार में लगी होती है या जो बाइक में लगी होती है, इस टाइप की मीटर, इसको ओडोमीटर बोलते हैं। I hope आपको अच्छे से समझ में आई रही होगी। Thank you friends, आज के लिए बस इतना सा ही। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। तब तक आप हमारे चैनल को लाइक कर दिए, सब्सक्राइब कर दिया और आपके पास जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो सभी जगह शेयर कर दीजिए, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए have a nice day friends.